श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। इस दिन 12वें भाव में चंद्रमा के होने से आपको विदेश से लाभ होगा। विदेश में अगर आपका बिजनेस है या आप विदेश में नौकरी करते हैं तो आपके लिए ये समय शुभ रहेगा। विदेश से आप धन कमा पाओगे। विदेश से धन कमाने के अच्छे मौके आपको इस समय में मिल सकते हैं। जो स्टूडेंट्स पढ़ाई के लिए विदेश जाना चाहते हैं उनकी इच्छाएं भी पूरी हो सकती है। विदेश से आपको हर तरह का लाभ इस समय में मुमकिन है, लेकिन बाकी क्षेत्रों में लाभ होने की संभावना काफी कम रहेगी, क्योंकि इस दिन काम करने की गति धीमी रहेगी। हर काम में रुकावटें नजर आ सकती है। इस दिन आपका मन भी परेशान रहेगा। किसी प्रकार का टेंशन भी आपको इस समय में सता सकता है। आज कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय ना ले, कोई नया निवेश बिल्कुल ना करे। इस समय में किसी पर भी भरोसा ना करें। कागजी कार्रवाई या संभल कर सोच समझ कर ही करें। पति पत्नी के बीच नोकझोंक हो सकती है। इस समय में हर काम में आपको सतर्क रहना होगा। किसी और के झगड़े से भी थोड़ा दूर ही रहिएगा, नहीं तो आप उसमें फंस सकते हैं। लव लाइफ में थोड़ा तनाव उत्पन्न हो सकता है। बीते हुए कल की बातों से भी परेशानियां आ सकती है। पार्टनर के साथ प्यार से पेश आए। अगर कोई विवाद की स्थिति उत्पन्न होती भी है तो उसे बढ़ने ना दे। इस दिन स्वास्थ्य ठीक रहने की संभावना भी काफ़ी कम रहेगी। इस समय में आप शारीरिक दुर्बलता महसूस कर सकते हैं, एनर्जी की कमी रह सकती है। सावधानी जरूर बरतें। और अपने माथे पर अगर आप चंदन या केसर का तिलक लगाते हैं तो शांति बनी रहेगी, आपका मन शांत रहेगा। इस दिन अगर आप पीले रंग का इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा और 3 अंक इस दिन आपके लिए लकी साबित हो सकता है। दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। कभी कभी हमारी पर्सनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशिफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है। इसलिए राशिफल को एक मार्गदर्शन के तौर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा।